Students of BSc first year, our today's topic is in vitro fertilization. यानी इन विट्रो मीन्स होता है कांच में आर्टिफिशियल रूप से निषेचन की प्रक्रिया करवाना। आप फर्टिलाइजेशन समझते हैं जो नेचुरली अकरिंग होता है, टू गैमेट्स फ्यूज होते हैं, स्पर्म एंड ओवम, उनके न्यूक्लियस का मिलन फर्टिलाइजेशन या निषेचन की प्रक्रिया कहलाती है। तो जिनको बेबी नहीं होता है, कुछ प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उनके लिए नई तकनीक आईवीएफ, जिसकी फुल फॉर्म है इन vitro fertilization, वो की जाती है आजकल ताकि उनको संतान उत्पत्ति हो सके।
Sperm cells fertilized uterus, the egg loses its outer protective
तो यहाँ पे आप इस वीडियो के साथ इसको समझिए, इन vitro fertilization तकनीक में क्या किया जाता है।
for the implantation of the fertilized egg, the egg to be fertilized.
इसमें स्पर्म को महिला की fallopian tube में इम्प्लांट किया जाता है।
A connection between begins to grow, which provides oxygen and nutrients to the developing embryo.
देखते रहिए आप।
In vitro fertilization, IVF, is performed
fertilisation की प्रक्रिया बाहर कांच में की जाती है, इसलिए इसको पहले परखनली टिश्यू या टेस्ट ट्यूब बेबी के नाम से भी जाना जाता था।
Preparation before IVF includes
क्या क्या करना होता है इसमें देखिए। Preparation before IVF, fertility medicines for the mother, fertility medications, उसको फर्टिलिटी बढ़ाने की यानी ओव्यूलेशन बढ़ाने की मेडिसिन्स दी जाती हैं।
from a donor.
Collection of the semen sample, male से सीमेन सैंपल का कलेक्शन किया जाता है। The three stages in the IVF process,
Follicle aspiration.
follicle aspiration,
2. Fertilization.
ये सब बाहर होता है, ये प्रोसेस बॉडी से बाहर, इसलिए इसको आईवीएफ कहते हैं, इन vitro fertilization. यानी शाब्दिक अर्थ देखें तो इसका बाहर पेट्री डिश या टेस्ट ट्यूब में, कांच में फर्टिलाइजेशन।
By this,
follicle aspiration, देखिए इस तकनीक को इसमें कितना अच्छा दिखाया जा रहा है। फॉलिकल एस्पिरेशन, ये एक है,
this is done through the insertion of a long
follicle aspiration step है ये इसकी।
to the maternal womb.
Guided
ओव्यूलेशन मेडिसिन से फीमेल का ओव्यूलेशन बढ़ाया जाता है।
allowing the collection
आपको पता है हर मंथ में एक ओ, ओवा मैच्योर होता है फीमेल में, तो वो यहाँ पे बढ़ा दिया जाता है।
fertilization.
तो अक्सर ट्विंस होते हैं, आपने देखा होगा ज़्यादा ओव्यूलेशन होने से, जो आईवीएफ और इसमें ट्विंस कई सारे भ्रूण डेवलप होते हैं,
Through the direct injection of the sperm.
जिसमें फिर कुछ भ्रूण बहुत ज़्यादा है तो उनको नष्ट भी किया जाता है ताकि दो या तीन बच्चे हों या एक बेबी भी हो सकता है। चांसेस ज़्यादा बच्चे होने के बढ़ जाते हैं क्योंकि पहले मेडिसिन दे के मेल के स्पर्म बढ़ाए जाते हैं और फीमेल में ओव्यूलेशन रेट बढ़ाई जाती है। फिर उनको स्पर्म कलेक्ट करके एग को निकाल के बाहर फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस करके फिर एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किया जाता है।
Embryo
सेकेंड स्टेप है फर्टिलाइजेशन तो शरीर से बाहर हुआ, इसीलिए इस तकनीक का नाम in vitro fertilization है। अब एम्ब्रियो जो बन गया आपका जाइगोट, उसको ट्रांसफ़र किया जाता है फीमेल के यूट्रस में, गर्भाशय में। देखिए ऐसा तो क्लास में भी आप नहीं पढ़ सकते, इतना लाइव है, इसलिए आपके लिए ये बहुत अच्छी टेक्निक चल रही है जिनसे आपकी पढ़ाई की जा रही है।
So that the
आप बुक से भी पढ़िए और इसमें भी देखिए, समझिए, मज़ा आएगा आपको। बिल्कुल ध्यान से सीखिए एम्ब्रियो ट्रांसफ़र किस तरह किया जा रहा है। इसके विशेष उपकरण हैं।
which the catheter and speculum are removed.
ये एम्ब्रियो ट्रांसफ़र हो गया। अब फीमेल को रेस्ट के लिए कहा जाता है, कमर को सीधी रखना है। कुछ पंद्रह मिनट के लगभग एम्ब्रियो ट्रांसफ़र होते ही ये था इन।